नमस्कार मैं उटकर्श आप देख रहे हैं नेशन नियूज एलज़पी सुप्रीमोर चिराप पासवान ने ट्वीट किया है जिसके बाद खलबली से मच गई है उनोंने टारेक्ट सीद plants तोर में बीजेपी प्रत्यासी स्रेयर सिंग ago लोजपा के तरफ से समंत्र मेरे की बात की है जमुई से वह इस बार बिजान सफ़ा के टिकेट पे भाजपा की तरफ से लड़ रही है आपको बता दे खूर में ट्वीट करके क्या कुछ काई उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि जमुई विधान सभा से भाजवा प्रत्याशी एवं मेरी छोटी बहन श्रेया सिंगोर धेर साधी शुबकामना है लोजबा के सभी कारे करताओं से अपील है कि श्रेया की मदद करें भाजबा प्रत्याशी और लोजबा प्रत्याशी ही मिलके युवा बिहार नया बिहार बनाएंगे उन्होंने साफ तॉट पर यह भी कहा है कि जिदियू को दिया गया एक भी वोट सिख्षकों को लाटी खाने पर मजबूर करेंगा इस ट्वीट से क्या कयास लगाए जा रहे हैं और क्या कयास लग रहे हैं आईए जानते हैं हमारे सीनियर रिपोर्टर अभय प्रेदर्सिस अब क्या सोच रहे हैं कि जो एजेपी के तरफ से अभी जो भाल में ही करी ट्वीट आया है इसको लेके लोग में क्या बाते बन सकती हैं क्या क्यास लगाए रहे हैं कि कयास की बात तो नहीं यहां पर साफ कर दिया है जो गृइंद रिंद नंत्रिंग है मिट्सा उनुने एक टीवी चैनल को रिपे उन यह साफ कर दिया है कि बीजेपी और निथीश कुमार जो है जीडिउ है हो साथ है एक हम से अलग है हमारे दम में निहार में चार दनी चुलाब लग रहा है तो यह साफ कर दिया है क्यास बहुत सरे लगा जा सकते थे इस क्यूट के बाद ऐसा लग रहा था लोग मान रहे थे कि सायद बीजेपी एल्जेपी का फिर से कुछ दुबारा गठांदन हो इंडिये मिख्य रोसकता है कि चिराग सामिल हो लेकिन यहां पर अभी था ने यह साफ कर दिया है कि वह साफ कर दिया रहा है और दूसरी बात आपने देखा होगा कि पहले भी इस तरीके से चिराग पासवान बयानबाजी कर रहे थे तिया नितीश कुमार के खिलाफ जबक दरबदा के तकसीब की मां कर रहे थे लेकिन अंत में बात नहीं बनी और वो खुद एंडिये छोड़ के गया है तो सिफ जेडियों ही नहीं एंडिये के दो और भटकदल हैं वी आईपी और जो हिंदुस्तानी अवाम मुचा है वो उनके खिलाब प्रत्यासी उतार रहे है करी हमने अपने चानल के मादर से रिकाया था कि संजे सिंधी का इंटर्व्यू किया था हमने उसमें उन्होंने बताया था कि वह जो वी आईपी पार्टी के संस्थापक है मुकेश नहीं उनके विरूद से सिम्री वक्तियारपुर से रहे हैं तो आपको क्या रगता है कि कह अपने नहीं जो सिर्फ उनका उस्था है वो जेडी हुई नहीं उनके और जो घटक दल है उनके साथ बिल्कुर बुलकुर सिर्फ नाराज़गी नहीं कहने है दल अलग हो गया है अब देखिए बीजेपी के साथ तो लड़ नहीं रहे है चिराग पासवान तो लाजमी सी बात है कंडिरेट उनको 43 इप लड़ना है तो वो कंडिरेट उटा रहे हैं उनके खिलाफ एंडिये खिलाफ साफ कर दिया है चिराग पासवान ने कई बार अपने इंट्रव्यू में कि मैं बीजेपी के खिलाफ नहीं जाओंगा लेकिन बीजेपी लाड़तार बयान बाद ली हैं उनकी वजए से नितीज जी बिहार के मुख्य मंत्री बने हैं तो उन्हें इतना घमंड नहीं करना चाहिए पर बीजेपी लगातार उनके पलटवार कर रही है इसमें क्या लगता है आपको कि बिहार में कहीं न कहीं लजेपी बीजेपी के साथ जुड़ने की कोशि देख लीजेए कोई बयान बीजेपी छिलाब उसके बावजूद चिराग पास्वान ने नहीं किया तो यह तैय है कि बीजेपी को साथ लेकर चलना चाहते हैं ऐसे में जैसे उनके जो पिता जी ती श्वरगी है रामिलास पास्वान जी उनको मौसम में ग्यानिक बोला जा है कि कौन किसके साथ जुड़के सब्कार बना सकती है बिल्कुल उनका जो एक दौरा था वो नेता था कुछ अलग धंके थे लेकिन यह तो आने वाला बगत ही पताएगा कि उनके लक्ष कदम इस तरीके से थे चिराग पास्वान में हैं कि नहीं कि उनमें यह देखा गया रहा कि वो परिवार को लेकर चलते हैं राजनीत और परिवार को एक तरह से मैनेज करके चलना सबकी बसकी चीज नहीं तो यह आने वाला समय ही पताएगा कि चिराग पास्वान में बोगून है कि नहीं तो आपने देखा कि जैसे ही बीजेपी के तरफ उनका जो जुकाव था जुकाव है भी वो काफी जादा है और चिराग पास्वान ने साफ तौर पे लजेपी के जितने भी कारे करता हैं को कहा है कि जमुई से आप उन्हें बीजेपी के प्रत्याशी हैं उनको समर्थन दे बाकी कबरों के लिए बने रहें और देखते रहें नेशन यूज थन्यवाद